कैसे हो बालक लोग? जानिसार है जानिसार। हम्म, तो शुरू करें आज का हमारा। Good morning everyone, very very good morning. तो आज का हमारा सेशन शुरू करें, सारे के सारे बच्चे रेडी हो? Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Based on one word and idioms. चलो जी, है ना, तो, अ, एक बार फटाफट से फाइल ऐड कर लेता हूं, सारे बच्चे जुड़ जाओ। आपने एक इल्यूजन करके नॉवल बताया था, तो पूरा नाम बताओ। The palace of illusions, the palace of illusions, the palace of illusions. Draupadi की कहानी है, मॉडर्न वे में द्रौपदी की कहानी लिखी गई है। The palace of illusions बहुत अच्छा नॉवल है, मजा आएगा तुम्हें, तुम्हारे दिमाग के पन्ने खुल जाएंगे। अभी ये क्या हो रहा है? हाँ बेटा एक सेकंड रुको बस, ये क्या हो रहा है? कुछ मेरे को ऐसा लग रहा है पर्दा पीछे रह गया। क्या टेलीग्राम पे भी अवेलेबल है? बिल्कुल अवेलेबल है, बिल्कुल टेलीग्राम पे, और, अ, 100% अवेलेबल है बेटा। ना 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 ना, 1800 रुपए की नहीं है Anjali, no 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 no, it is not that, it is not that, it, it can never be that, that much expensive, उतनी एक्सपेंसिव नहीं हो सकती। हाँ तो वो शायद अवेलेबल नहीं होगी, इस वजह से हो गया होगा इशू, है ना। निशा वेट कर रही है, फटाफट से शुरू करते हैं, बात बात अपन बाद में करेंगे, ठीक है। सो पहले थोड़ा सा इसको क्विज को कर लेते हैं, ये बातचीत का दौर बाद में शुरू करेंगे। तो पहला पोल स्टार्ट करते हैं पहले वर्ड के साथ में, स्टडी ऑफ मैप्स क्या कहलाती है? आंसर करेंगे सारे बच्चे। Study of maps, हाँ जी, बिल्कुल सही जवाब दिया है दोस्तों आप लोगों ने। ये क्लास रोज होती है नौ बज के पांच मिनट में, ना? ठीक है, देखो तुम्हें मैं रेट दिखाता हूं ना। Can you see it? This is the book. Can you see the price? Can you see the price? Anjali, can you see the book? The name of the book, The Palace of Illusions, right? So अठारह सौ रुपए की तो तुमने कोई गलती देख ली है ना। चलो जी, है ना, तो आगे बढ़ते हैं। कार्टोग्राफी मत पढ़ो यार, तुम मत पढ़ो, तुम्हारे काम की नहीं है। तो एक बच्ची ने ऐसे ही पूछ लिया तो मैंने बता दिया, ठीक है। सो पहला आपके कार्टोग्राफी हो गया, आगे बढ़ते हैं। टफ टिश्यूज इन जॉइंट्स, तो आपके जॉइंट्स में जो टफ टिश्यूज होते हैं वो क्या कहलाते हैं? जो आपके जॉइंट्स में जो टफ टिश्यूज होते हैं वो क्या कहलाते हैं? बिल्कुल सही जवाब दिया है, उन्हें हम लिगामेंट्स बोलते हैं। जो टफ टिश्यूज होते हैं वो लिगामेंट्स कहलाते हैं। कुछ बच्चे जो है वो मेरा मांग रहे थे टेलीग्राम, तो this is the Telegram, है ना। सो टफ टिश्यूज, जो जॉइंट्स में जो टफ टिश्यूज होते हैं वो लिगामेंट्स कहलाते हैं, राइट। नेक्स्ट आप लोगों के सामने है the first model of a new device. तो जो नया डिवाइस होता है उसका जो फर्स्ट मॉडल होता है क्या कहलाता है? The first model of a new device. हाँ जी, जल्दी से आंसर करेंगे। पर्दा नशी को बेपर्दान। एग्जैक्टली सही जवाब दिया है। जो पहला मॉडल होता है, पहला मॉडल होता है वो आपके प्रोटोटाइप कहलाता है। वो क्या कहलाता है? प्रोटोटाइप, है ना। सही आंसर आपके क्या होगा? Prototype. Prototype is the right answer, है ना। उसके बाद में नेक्स्ट है a building where an audience sits, है ना। वो बिल्डिंग जहां पे ऑडियंस बैठती है, a building where an audience sits क्या कहलाती है? एक्वेरियम, जिम्नेजियम, ऑडिटोरियम और स्टेडियम। क्या कहलाएगी? जल्दी से आंसर करो। A building where an audience sits, aquarium, gymnasium, auditorium और स्टेडियम।
ऑब्वियस सी बात है, जहां पर ऑडियंस बैठती है उसे हम ऑडिटोरियम बोलते हैं। So auditorium is going to be the right answer, है ना। ऑडियंस इस्तेमाल हुआ ना, स्टेडियम में तो स्पेक्टेटर बैठता है, स्पेक्टेटर्स, ध्यान से देखो डिफरेंस होता है। स्पेक्टेटर्स जो है वो आपके दर्शक होते हैं, ऑडिटोरियम जो है उसके अंदर ऑडियंस बैठती है, राइट। जो सुन सके और देख सके वो ऑडियंस होती है। स्पेक्टेटर केवल देख पाते हैं, सुन नहीं पाते हैं। धोनी जो है वो रैना से क्या बात कर रहा है, क्या तुम सुन पाओगे क्या? हाँ जी, तो a building where an audience sits, जहां पे ऑडियंस बैठती है वो बिल्डिंग जो है वो आपके ऑडिटोरियम कहलाएगी, स्टेडियम नहीं होगा। समझ गए डिफरेंस कब हो गया? सर वो आपका बैच कब आएगा? 11 फरवरी, मतलब ग्यारह फरवरी से हम इसे स्टार्ट कर देंगे, यानी कि ये आज 10 तारीख होगी ना, कल से स्टार्ट हो रहा है, 2 बजे का टाइम है, 2 पीएम, कल 2 बजे से ये बैच जो है हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ऑडियंस हो गया, स्पेक्टेटर्स हो गया, उसके बाद में आगे देखो that which last for short time, जो थोड़े समय के लिए लास्ट करता है, शॉर्ट टाइम के लिए लास्ट करता है। हिमांशु एग्जीक्यूटर कितने दिनों में खत्म करोगे? आ, करीब मुझे आ, 2 से 3 महीने लगेंगे, है ना, टू टू थ्री मंथ्स लगेंगे, 2 मंथ्स, ढाई महीने मान लो, ढाई महीने के करीब मान लो, ढाई महीने के करीब में खत्म कर देंगे, दो ढाई महीने में, ठीक है। चलो that which last for a short time, जो शॉर्ट टाइम के लिए लास्ट करता है, आंसर करेंगे। हाँ, सीएचएसएल से पहले तो नहीं हो पाएगा, सीजीएल से पहले हो जाएगा, सीएचएसएल से पहले तो नहीं हो पाएगा, सीएचएसएल में तो कम टाइम है। फरवरी चल रहा है ना, फरवरी मार्च, 12 अप्रैल से सीएचएसएल, हाँ मतलब एटी परसेंट, एटी परसेंट हो जाएगा, बट जो मैंने पढ़ा दिया ना उसके बाहर से कुछ भी वोकैबुलरी नहीं आएगी, ये अपनी गारंटी है ना। ट्रांजिटरी है ना, जो थोड़े समय के लिए लास्ट करता है, क्षणिक होता है, वो ट्रांजिटरी कहलाता है। तो transitory is going to be the right answer. चलो अब ये तो हमारे 5 वन वर्ड थे, अब हम ईडियम की तरफ मूव करते हैं। He went on sowing wild oats, he reaped suffering in his later life, है ना। तो वाइल्ड ओट्स का मतलब आ, क्या होता है? Warning others as a young man, inviting troubles as a boy, irresponsible pleasure seeking in young age. तो सोच समझ के आंसर करेंगे। सोइंग वाइल्ड ओट्स बहुत अच्छी ईडियम है, ये बहुत बेहतरीन ईडियम है, एग्जाम में आती है, बहुत शानदार ईडियम है। वाइल्ड ओट्स को सो करने का क्या मतलब होता है? Sowing wild oats. Nisha Tiwari, Arnav, Anjali, Anu, Pranjali, सभी बच्चों के सही जवाब है यहाँ पे। इसका मतलब होता है irresponsible pleasure seeking in young age. Young age में जो इररिस्पांसिबल बिहेवियर आप दिखाते हो वो आपके सोइंग वाइल्ड ओट्स कहलाता है। I don't know why she has become stand offish recently. मुझे नहीं पता कि वो अभी स्टैंड ऑफिस कैसे बन गई है रिसेंटली। अब ये स्टैंड ऑफिस का क्या मतलब होता है? एंग्री, हिलेरियस, इंडिफरेंट और अनमैनेजेबल, है ना। स्टैंड ऑफिस मतलब थोड़ा सा अगर कोई व्यक्ति आपके स्टैंड ऑफिस है तो वो आ, कैसा हो जाता है?
एंग्री होता है, हिलेरियस होता है, इंडिफरेंट होता है, अनमैनेजेबल होता है। मतलब वो बहुत जल्दी नाराज हो जाता है, एंग्री हो जाता है, अपने दोस्तों से भी बहुत जल्दी से नाराज हो जाता है, उसे रिप्रेजेंट करने के लिए स्टैंड ऑफिश वर्ड का प्रयोग करते हैं। अच्छी इडियम है, ये भी बहुत ही प्यारी इडियम है, तो सही आंसर आपके एंग्री हो जाएगा, है ना। सो रोज सिखाते हैं इडियम आप लोगों को यूट्यूब पे, और अगर आप चाहें तो आप भी जो है वो फायदा उठा सकते हैं, राइट। चलो आगे देखेंगे। Why don't you put an end to blowing your own trumpet. पापा पापा पापा, मैं ही ज्ञानी, मैं ही सर्वोत्तम, अपना खुद का ही जो ट्रम्पेट बजाता रहता है वो कौन होता है? तो अपना खुद का ही ट्रम्पेट बजाता रहता है, वो अपनी खुद की तारीफ करता रहता है, जिसे दुनियादारी से कोई मतलब नहीं है, जो खुद की अपनी तारीफ में ही मगन रहता है, ब्लोइंग योर ओन ट्रम्पेट कहलाता है ना। चलो जी, है ना, अब सही आंसर कर दो जल्दी से, फटाफट से आप लोग, अ, बता पाओगे। अच्छा है ये भी, ब्लोइंग योर ओन ट्रम्पेट। हाँ जी, praising your own abilities and achievements, Hindi में बोलते हैं अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना, अपने मुंह मियां मिट्ठू बनना कहलाता है। I knew he had an axe to grind and turn down his offer to help. अब ये एक्स टू ग्राइंड क्या कहलाता है ना, अब ये एसएससी में बहुत बार आया हुआ है और बेहतरीन आपके ये, अ, जो है वो इडियम और फ्रेज है। I knew he had an axe to grind and turned down his offer to help. Offer of help क्या करेंगे? A blunt axe, a sharp tongue, a private interest to serve और a tendency to fight. क्या करेंगे? ब्लंट एक्स नहीं करेंगे, शार्प टंग नहीं करेंगे। सही आंसर होगा जिसका कोई खुद का निजी स्वार्थ छिपा हुआ हो वो आपके एन एक्स टू ग्राइंड कहलाता है। देखो, the saint's life was an open book, जो संत की लाइफ जो थी वो आपके, अ, ओपन बुक की तरह थी। अब ये ओपन बुक क्या होती है? कॉम्प्लिकेटेड किताब होती है, एग्जाम्पल टू ऑल होती है, इंटरेस्टिंग बायोग्राफी होती है, या ऐसी, अ, लाइफ होती है जहां पे कोई भी छुपी हुई बातें नहीं है, मतलब कोई भी सीक्रेट्स नहीं है, कुछ भी छुपा हुआ नहीं है, ठीक है। So one that held no secret, जिसके अंदर कोई सीक्रेट नहीं होते, ऐसी लाइफ के बारे में बात हो रही है। One that held no secrets, alright. बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट, अब ये वन वर्ड और ईडियम खत्म हो गए, अब हम बढ़ेंगे हमारे आज की वोकैबुलरी के सेशन की तरफ। जो वोकैबुलरी आज आप लोगों को पढ़ाई गई थी उसी वोकैबुलरी का डिस्कशन करना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों के सामने है डैश। डैश का क्या मतलब होता है? अपीयर होना, शटर होना, असिस्ट होना या अमेज होना। डैश का मतलब जल्दी से बताएंगे फटाफट से। डैश, सही जवाब दिया है आप लोगों ने। डैश का मतलब आपके शटर होना हो जाता है। देखो पहले सिनोनिम्स आ रहे हैं आपके, है ना, यहाँ पे आपको Synonym बताने हैं, पाँच क्वेश्चन के बाद में आपके Antonym आ जाएँगे, ठीक है। तो डैश का मतलब आपके डिस्ट्रॉय होना, शटर होना हो जाता कहलाता है ना। यूट्यूब पे आप लोगों को पढ़ाया था, अभी अभी ये वोकैबुलरी याद कराई थी। कॉन्डोन का क्या मतलब होता है? कॉन्डोन, नेक्स्ट Synonym देखेंगे, फॉरगिव करना, कंडेम करना, प्लीड करना या एग्जिट करना। कॉन्डोन, डॉन से माफी मांग लो, कॉन्डोन कर देगा। ट्रिक क्या थी? डॉन से माफी मांग लो, कॉन्डोन कर देगा। डॉन से आ, माफी मांग लो, कॉन्डोन कर देगा, यानी कि फॉरगिव कर देगा, है ना। तो माफ करना, फॉरगिव करना जो है वो आपके कॉन्डोन कहलाता है। Forgive is going to be the right answer, है ना। नेक्स्ट वर्ड आप लोगों के सामने है हेल्पलेस। हेल्पलेस का मतलब क्या होता है, है ना? हेल्पलेस का मतलब क्या होता है, जल्दी से आंसर करेंगे। इसकी ट्रिक क्या है आपके? हाँ जी, हेल्पलेस लोग ही हेल्पलेस कहलाते हैं। ट्रिक क्या थी? हेल्प से हेल्पलेस, जिनकी जिनकी कोई हेल्प नहीं हो रही है ना, हेल्पलेस लोग ही हेल्पलेस कहलाते हैं, ये ट्रिक है। सही आंसर कर पाओगे क्या इस ट्रिक की मदद से? बिल्कुल। अनफॉर्चुनेट, दुर्भाग्यहीन, है ना, आ, या सौभाग्यहीन, सॉरी दुर्भाग्यहीन नहीं सौभाग्यहीन, अनफॉर्चुनेट है ना, हेल्पलेस कहलाते हैं। हेल्पलेस से मैंने इसको याद करवाया है, इसको ट्रिक के थ्रू याद कराया, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड आप लोगों के सामने है रेजिग, और रेजिग को हम कैसे याद कराएँगे? रेजिग को हमने याद कराया था आप लोगों को राजीव की विग या रानू की विग। राजीव की विग, विग होती है ना बालों की विग, रेजिग यानी कि राजीव की विग। राजीव जो है वो अपनी विग को रेजिग कर रहा है, राजीव अपनी विग को रेजिग कर रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है कि वो क्या कर रहा होगा, हाइड कर रहा होगा, नहीं अप्लाई कर रहा होगा, जनरलाइज नहीं, वो रीअरेंज कर रहा है, उसे रीअरेंज कर रहा है। राजीव अपनी विग को रेजिग कर रहा है, यानी कि वो रीअरेंज कर रहा है। नेक्स्ट वर्ड आप लोगों के सामने है बच्चों आर्डेंट, और यहाँ से अपोजिट बताना है आप लोगों को, एंटोनिम्स आप लोगों को बताना है। तो एंटोनिम्स के क्वेश्चन आ गए हैं अब, है ना। तो आर्डेंट होता है आपके, आर्डेंट का मीनिंग मैं आप लोगों को नहीं बताऊँगा, लेकिन मैंने इसको डेंटिस्ट से याद कराया था। इसका अपोजिट आपको वर्ड चाहिए, और अपोजिट वर्ड जो है वो क्या होगा, है ना, आंसर करेंगे जल्दी से, ठीक है। हाँ जी, ये डेंटिस्ट बड़ा आर्डेंट सपोर्टर है, तो मैंने डेंटिस्ट से याद कराया था कि ये जो डेंटिस्ट है ये बीजेपी का बीजेपी का आर्डेंट सपोर्टर है। तो जब कोई व्यक्ति आपके आर्डेंट सपोर्टर होता है तो वो बड़ा ही पैशनेट सपोर्टर होता है, राइट, बहुत ही कट्टर सपोर्टर होता है, और जिसे फर्क ही नहीं पड़ता हो आ, किसी चीज से, जिसके कोई इमोशन ही नहीं हो, है ना, निरुत्साही जिसे हम बोलते हैं, वो इंडिफरेंट होगा, है ना। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका सही आंसर होगा, indifferent is going to be the right answer. Circumspect SSC के अंदर आया हुआ है, एसएससी के प्रीवियस ईयर में आया हुआ बहुत ही शानदार वर्ड है। सर्कमस्पेक्ट को मत भूलना।
डेंजरस सर्कमस्टेंसेस में, खतरनाक सर्कमस्टेंसेस में हमें सर्कमस्पेक्ट होना पड़ता है। अब चूंकि आप लोगों को इसका अपोजिट वर्ड बताना है तो ध्यान से सोचें कि इसका अपोजिट वर्ड आपके क्या होगा, सोच समझ करके बताएं। सर्कमस्पेक्ट बहुत अच्छा वर्ड है, बहुत ही शानदार वर्ड है सर्कमस्पेक्ट। सर्कमस्पेक्ट केयरलेस होता है, इल्यूसिव होता है, कॉन्शियस होता है या अकम्प्लिशमेंट होता है। सर्कमस्पेक्ट, तो सर्कमस्पेक्ट का मतलब होता है सब आपके कॉन्शियस होना, है ना, केयरफुल, प्रूडेंट होता है। तो ये कॉन्शियस होना तो इसका Synonym हो गया। आपको Antonym चाहिए तो आप केयरलेस कर दोगे, जैसे केयरलेस करोगे आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इंस्ट्रूमेंटल, ये भी बहुत बड़ा, बहुत अच्छा वर्ड है ना। इंस्ट्रूमेंटल का मतलब होता है अगर कोई चीज इंस्ट्रूमेंटल है तो वो आ, मीनिंग नहीं बताएंगे और आ, बस सीधे इसके क्वेश्चन की तरफ जाएंगे। बड़े काम की चीज होती है इंस्ट्रूमेंटल चीज, है ना। इंस्ट्रूमेंटल अपोजिट बताना आप लोगों को, जल्दी से बताना है अपोजिट इसका। अगर कोई चीज इंस्ट्रूमेंटल है तो वो सहायक है, किसी चीज को करने में, किसी चीज को करने में आप, आपकी बहुत सहायता करती है, बहुत हेल्प करती है, तो वो आपके इंस्ट्रूमेंटल कहलाती है। इसके Synonym क्या हो गए? यूजलेस। Synonym इसका क्या हो गया? uh, काम की, uh, जो है वो यूजफुल, कंड्यूसिव, ये इसका Synonym हो गया, लेकिन यूजलेस जो है वो इसका Antonym हो गया ना। तो useless is going to be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों के सामने दोस्तों सकर, और ये वर्ड भी मैंने सिखाया था आप लोगों को। जब आप सकर करते हो तो आप क्या करते हो, राइट, और आपको अपोजिट बताना है, ये आप लोगों को दिमाग में रखना है। जब आप सकर करते हो तो आप किसी की सहायता करते हो, जब आप किसी की मदद करते हो, जब आप किसी को असिस्टेंस देते हो, सहायता देना, हेल्प देना, असिस्टेंस देना आपके सकर करना कहलाता है। इसका अपोजिट क्या होगा? जब आप किसी की मदद ना करो, उसके रास्ते में रुकावट का काम करो, यानी कि आपके हिंड्रेंस जो है प्रिवेंट करना, बाधा पहुंचाना, इसका अपोजिट होगा, है ना। फेरोसिटी जो है वो आपके आ, काफी अच्छा वर्ड है। अपोजिट आप लोगों को बताना है इसका, फेरोसिटी का क्या अपोजिट वर्ड होगा, फेरोसिटी का अपोजिट क्या होगा? फेरोसिटी का मीनिंग आपके होता है, क्या होता है बताओ? सिटी में फियर, फेरोसिटी से, उसकी फेरोसिटी से सिटी में फियर पैदा हो गया, उसकी फेरोसिटी से सिटी में फियर पैदा हो गया। बारबैरिटी, क्रूअल्टी जो है वो आपके फेरोसिटी कहलाती है, अंग्रेज बाबा। और इसका अपोजिट जो होगा वो जेंटलनेस होगा, है ना। जेंटल व्यक्ति और बारबैरिटी जो Synonym की कैटेगरी में आ गया, और जेंटलनेस इसके एंटोनिम्स की कैटेगरी में आ गया। अंतिम वर्ड की तरफ हम मूव करते हैं जो कि है डिस्क्रीटली। डिस्क्रीटली का क्या मीनिंग होता है वो भी हम देखेंगे, ठीक है। सो आ, आ, फिर से आप लोगों के सामने Antonym पूछा गया है, डिस्क्रीटली का Antonym आप लोगों को बताना है, तो सोच समझ करके बताना, ठीक है। आ, सोच समझ करके आंसर करना है ना।
ये लो जी, अपोजिट आप लोगों को बताना है। डिस्क्रीटली, डिस्क्रीट भी आपके कॉन्शियस होने को रिप्रेजेंट करने वाला वर्ड है। जब आप प्रूडेंट होते हो, कॉन्शियस होते हो, प्रूडेंटली कॉन्शियसली किसी चीज को करते हो तो वो डिस्क्रीटली कहलाता है। और इसका अपोजिट क्या होने वाला है बताओ? सही जवाब दिया है बच्चों ने, एकदम परफेक्ट जवाब दिया है। तीन और तीन चार गलत हो गए, कोई बात नहीं अंजलि, फिर भी still I think it is a good score, जो आपने किया है वो अच्छा किया है, ठीक है। तो, अ, डिस्क्रीटली का मतलब आपके केयरलेसली हो गया, option number D is going to be the right answer, ठीक है। सो दोस्तों, अ, वोकैबुलरी का बैच शुरू कर रहे हैं, अ, ग्यारह फरवरी से, यानी कि कल से। तो अगर किसी ने Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन लिया है, नहीं लिया तो ले ले। रेफरल कोड आप लोगों के सामने है हर्ष इलेवन, और जल्दी से ले ले। मैं आपको वादा करता हूं, प्रॉमिस है मेरा, एक भी शब्द जो है वो वोकैबुलरी का मेरे स्कोर से बाहर नहीं जाएगा, Synonym एंटोनिम्स का नहीं जाएगा, मैं बोल रहा हूं आप लोगों को, सिंगल वर्ड जाने वाला नहीं है। बहुत ही जबरदस्त बैच बनाया है। प्रीवियस ईयर के वोकैबुलरी कवर करेंगे सारे के सारे, और letter wise A B C D मैं आप लोगों को बता देता हूं। For example A B C D सारे वर्ड जो हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। हाँ जी, ध्यान रखेंगे इस बात को, सारे वर्ड कवर करेंगे, इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ध्यान रखेंगे। हाँ जी, तो भैया आज ही Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन ले लो, मेरा रेफरल कोड लगा के फटाफट से, है ना। वन वर्ड और इडियम होगा या सिर्फ Synonym? नहीं नहीं नहीं, सिर्फ वोकैबुलरी सिखाऊंगा, वन वर्ड और इडियम नहीं होंगे, है ना। वन वर्ड हो गया और ना या बैच अंग्रेज बाबा ग्यारह फरवरी से, मतलब कल से दोपहर दो बजे टू पी एम पे हम इसको बैच को शुरू करेंगे, दो बजे शुरू करेंगे, और बहुत ही बेहतरीन बोर्ड आना वाला, ठीक है। लीडर बोर्ड आप लोगों के सामने है, ये रहा भैया, ये लो, ये शेयर कर दिया है ना। अर्णव की फर्स्ट रैंक है, अर्चना कुमारी सेकंड, ज्योति यादव थर्ड, दीपेंद्र पॉल मयंक, अंजलि की छठी, प्रवीण की पा-, अ, सातवीं, शशिकांत आठवीं, निशा नौवीं और हिमांशु एग्जीक्यूटर दसवीं, ठीक है। चलो, ये क्लास डेली होती है नौ बज के पांच मिनट पे। Unacademy सब्सक्रिप्शन लेना आप सब लोगों को पता ही है, रेफरल कोड हर्ष इलेवन, इसका ध्यान रखना है ना। सब क्लासेस मिलेगी सब टीचर्स की, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then take care, all the very best, bye bye.